फाइनली एक बार और प्रशासन ने किसानों के ऊपर आँसू गैस के गोले दाग दिए और वो भी आज ही दागे हैं। किसानों की तरफ से कहा गया था, प्लानिंग बन रही थी, किसानों ने चलना भी स्टार्ट कर दिया था कि Delhi में अब घुसते हैं। प्रशासन खड़ी थी सामने और दाग दिए गोले। मामला दिन पर दिन विकट होता जा रहा है। चार बार सरकार के साथ किसानों की बैठक भी हो गई है, लेकिन चारों की चार बार किसानों को संतुष्टि नहीं मिली है और इसीलिए किसान घुसना चाहते हैं, लेकिन सरकार बोल रही है नहीं घुसने देंगे चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन किसान पूरा ट्रैक्टर ट्रॉली मशीनों के साथ घुसना चाहते हैं, सरकार बोल रही है हम घुसने ही नहीं देंगे। पूरा मैटर क्या हुआ है समझो, और समझो कि किसानों का नाम भी किस प्रकार से धूमिल हो रहा है। मतलब पहले जैसे पहले किसान करते थे प्रोटेस्ट, पूरे देश का समर्थन मिलता था कि हमारे किसान हैं जिनको अन्नदाता कहा जाता है। लेकिन अब ये कंडीशन हो गई है कि बहुत सारे, बहुत हद तक लोग कहने लगे हैं कि अब ये सर से थोड़ा सा ऊपर जा रहा है प्रोटेस्ट। मैटर समझिए, और इसमें यह भी देखिए कि किस प्रकार से धीरे-धीरे कहते हैं ना कि आग में घी डालना, विपक्ष इस तरीके का प्रयास कैसे कर रहा है, आपको पूरा समझाते हैं। अभी फिलहाल के लिए कांग्रेस के एक मंत्री हैं, मंत्री डॉक्टर बलबीर सिंह, इन्होंने Kendra Sarkar से ये कहा है, ठीक है, गुजारिश कह सकते हैं कि किसानों को सरकार Delhi में घुसने दे, मतलब जो रोका जा रहा है बॉर्डर पे वो रोके ना, घुसने दे। किसानों से भी कहा है कि आप लोग शांति बनाए रहिए, लेकिन यहाँ पे बोल रहे हैं कि Kendra Sarkar संवैधानिक तरीके से किसानों को एंटर करने दे Delhi में। ऊपर से कर्नाटक के एक मंत्री हैं प्रियांक खड़गे, इनका कहना है कि बुधवार को कहा था कि प्रधानमंत्री को मन की बात कहने का अवसर मिल जाता है, कहते रहते हैं, लेकिन किसानों की बात प्रधानमंत्री सुन ही नहीं रहे हैं। मतलब अपनी बात करते हैं और किसानों की बात नहीं कर रहे हैं, जो कि उन्हें सुननी चाहिए। साथ ही साथ विपक्ष के खड़गे जो हैं, जो अभी कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं खड़गे, मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि जो MSP की मांग किसान कर रहे हैं, अगर उनकी सरकार आती है तो MSP को वो लोग सॉल्व करेंगे। जो किसान MSP के लिए कानूनी गारंटी मांग रहे हैं, वो सभी फसलों पे तो नहीं, लेकिन बहुत हद तक सॉल्व करेंगे किसानों का प्रॉब्लम। तो ये कांग्रेस ने मसाला मिर्ची मार दिया है, ठीक है, जिसको देख करके किसान थोड़ा सा वहाँ के लोग जो भी लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं ऊपर आ जा रहे हैं। हालांकि आरोप तो यहाँ तक लग रहा है कि डायरेक्टली सपोर्ट है विपक्षी पार्टियों का किसानों की ओर से, लेकिन ये सब राजनीति में ये सब चलता रहता है, ठीक है, सपोर्ट ना सपोर्ट, क्योंकि केंद्र में जो होती है विपक्षी दल साथ देती ही देती है और ये चलता आया है और चलता रहेगा। लेकिन फिलहाल जिस तरीके से कहा जा रहा है कि Delhi में घुसने दो, कहा है ना एक मंत्री जी ने, और सरकार बोल रही है कि हम घुसने ही नहीं देंगे। देखिए इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आ सकती है, इसको समझिए। सरकार अगर बोल दे, Kendra Sarkar, कि आप जाइए Delhi में घुस जाइए, बॉर्डर पे ना रोके, आखिर सबका संवैधानिक अधिकार है कि वो Delhi में जा सकता है। लेकिन जिस तरीके का रुख अख्तियार किए हुए किसान, जैसे ट्रैक्टर ले रहे हैं, ट्रॉली ले रहे हैं, जेसीबी मशीन ला रहे हैं, अभी मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि किस प्रकार से किसानों के ऊपर आंसू गैस के गोले दागे गए। लेकिन किसानों का प्लान क्या था, वहां पे जेसीबी ला दिया था कि जो भी बैरिकेटिंग की हुई है पुलिस की तरह से, पत्थर लगाए गए हैं, उसको हटाए, किसान हटाएंगे और फिर जाएंगे, बल से, बल का प्रयोग करके जाएंगे भीतर। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि किसान तो देश के हैं, मैं खुद आता हूं किसानों की फैमिली से। बात यह है कि Delhi में सिर्फ और सिर्फ किसान का ही मैटर तो सॉल्व नहीं होता है। Delhi राजधानी है, एक तो ट्रैफिक कंडीशंस खराब ही रहते हैं और ऊपर से अगर किसान ट्रैक्टर, ट्रॉली, जेसीबी, मशीनरी का सामान लेकर के प्रोटेस्ट करने जाएगा तो सोचिए कंडीशन क्या हो जाएगी। पहले ही Delhi जाम से जूझता रहता है, पूरा Delhi ही बंद हो जाएगा। और वहाँ पे जाने के बाद अगर ये परिस्थिति हो जाए जिस तरीके से अभी बॉर्डर पे बैठे हुए हैं किसान लेकर के अपना सब कुछ, अगर Delhi में जाके बैठ जाएं तो समझिए कि बहुत कुछ पे प्रभाव पड़ेगा। Kendra Sarkar सोच रही है कि Delhi कम से कम बंद ना हो और किसानों का जो भी मैटर हो वो बाहर ही बाहर सॉल्व कर लिया जाए। इसके लिए Kendra Sarkar char bar बैठक कर चुकी है और खबर ये है कि अब जैसे कि किसान कूच करने वाले थे Delhi, उनके ऊपर आंसू गैस छोड़े गए, रोका गया। अभी भी Kendra Sarkar पांचवी बार बैठक करने के लिए कह रही है, वो बैठने के लिए तैयार है कि हम किसानों की जो भी मांगे हैं उस पर पुनर्विचार करेंगे और किसानों को संतुष्टि देने का प्रयास करेंगे।
लेकिन बात यह है कि जो विपक्षी पार्टियां हैं, जो कि जैसे आपको एक स्टेटमेंट बताई थी कि एक ने कहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी अपनी मन की बात करने के लिए आ जाते हैं, लेकिन किसानों के लिए समय नहीं है। अगर आप छोटे-छोटे स्टेटमेंट्स को यहाँ पे निकाल के देखोगे ना, तो आपको बहुत सारे अपवाद विवाद दिखेंगे। लेकिन अगर सीधे देखा जाए फेयर वे से, तो ना तो Kendra Sarkar दोषी है, किसान अपना मांग मांग रहे हैं, लेकिन किसानों में दोष ये दिख रहा है कि जिस तरीके से किसान प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जिस तरीके से मशीनरी का उपयोग हो रहा है, जिस प्रकार से ट्रैक्टर ट्रॉली का उपयोग हो रहा है, क्या आप किसी देश की राजधानी में घुस करके, चाहे वो देश का ही नागरिक क्यों ना हो, वो ऐसे अगर करेगा तो उसे रोका तो जाएगा ही Kendra Sarkar की तरफ से, कोई भी हो, किसान हो या फिर कोई भी हो। किसानों को चाहिए कि शांतिपूर्ण तरीके से ये कार्य किया जाए, ना कि ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर के किया जाए। ताकि अगर सपोज करिए कि किसान यहाँ पे शांतिपूर्ण तरीके से जाते, पैदल यात्रा से जाते, बस से जाते, ट्रेन से जाते और प्रोटेस्ट एक जगह पे मिल के करते, तो उसकी बात ही कुछ अलग होती। लेकिन जो इस प्रकार से प्रोटेस्ट हो रहे हैं, जिसमें कि जबरदस्ती घुसने का प्रयास विथ मशीनरी किया जा रहा है, ये गलत लग रहा है और अब देश को भी गलत लगने लगा है कहीं ना कहीं। फिलहाल आज जो आंसू गैस के गोले चलाए गए थे, इसमें किसान अब फिलहाल के लिए मान गए हैं। किसानों की तरफ से स्टेटमेंट आई है कि हम मशीनरी का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। मतलब जो आगे का पत्थर वत्थर, जो बाउंड्रीज बनाई गई हैं, जो बैरिकेड्स बनाए गए हैं, उसको तोड़ के जाने का Delhi में प्लान था, उसको फिलहाल के लिए स्थगित किया गया है। किसानों की तरफ से बोला गया है कि हम ऐसा नहीं करेंगे। जो अभी तक की रिपोर्ट है, अभी तक की मैं आपको बता रहा हूं, तब तक की। आगे का प्लान कुछ भी हो सकता है, क्योंकि किसाने, किसानों के पास <laughs> मशीनरीज है ऑलरेडी, उसको रिटर्न नहीं की गई है। और ये बात जिस प्रकार से मशीनरी का उपयोग हो रहा है, इससे कहीं ना कहीं किसानों के नाम पर चोट तो आ रहा है। बाकी आप बताइए कि क्या सोचते हो और जुड़े रहिए हमारे साथ। राम राम, मैं हूं अंकित सिंह।